इन दिनों इलेक्टोरल बॉन्ड की खूब चर्चा हो रही है। इलेक्टोरल बॉन्ड मामले पर Supreme Court में दोबारा से एक बार सुनवाई की गई। एक बार फिर से State Bank of India यानी एस बी आई को Supreme Court ने फटकार लगाई और पूछा कि इलेक्टोरल बॉन्ड से जुड़ी पूरी जानकारी क्यों साझा नहीं की गई। अब Supreme Court ने इस मामले पर एस बी आई को डेडलाइन भी दी है और कहा है कि आदेश का पूरा पालन करें और इक्कीस मार्च शाम पांच बजे तक पूरी जानकारी दें। कोर्ट ने एस बी आई चेयरमैन से इक्कीस मार्च तक एक हल्फनामा दाखिल करने के लिए भी कहा है, जिसमें पूरी जानकारी का खुलासा किया गया हो और लिखा गया हो कि कुछ भी छिपाया नहीं गया। Supreme Court ने कहा कि चुनाव आयोग एस बी आई से जानकारी हासिल करने के बाद तुरंत अपनी वेबसाइट पर भी इसकी जानकारी साझा करे। तो वहीं इससे पहले चौदह मार्च को Supreme Court के आदेश के बाद एस बी आई ने जो जानकारी शेयर की उसे चुनाव आयोग ने इलेक्टोरल बॉन्ड की दो पी डी एफ अपने वेबसाइट पर जारी किया, जिसमें इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए चंदे की जानकारी दी गई। उसमें एक नाम सबसे ज्यादा चौंकाने वाला सामने आया, वो नाम है future gaming and hotel services के मालिक Santiago martin की। Santiago martin के बारे में इलेक्टोरल बॉन्ड का जो डेटा चुनाव आयोग की वेबसाइट पर अपलोड होने के बाद सार्वजनिक हुआ, उसमें यह पता चला कि किस पार्टी को एक कंपनी या व्यक्ति की तरफ से कितना डेटा चंदा मिला है। Electoral Bonds के जरिए सत्ताधारी BJP को सबसे ज्यादा चंदा मिला, लेकिन वहीं TMC, BJD जैसी पार्टियों ने भी इलेक्टोरल बॉन्ड से खूब पैसा बटोरा। लेकिन क्या आपको पता है कि तमिलनाडु में शासन कर रही DMK पार्टी को सबसे ज्यादा चंदा किसने दिया? अगर नहीं तो चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी राजनीतिक पार्टियों में से एक DMK के बारे में, और आपको यह भी बताते हैं कि कहां से इसे सबसे ज्यादा Electoral Bonds दान में मिले। Electoral Bonds Data की पहली लिस्ट सार्वजनिक होने के बाद से जिस एक कंपनी की सबसे ज्यादा चर्चा है वो future gaming and hotel services है। इसके मालिक Santiago martin है, जिसे लॉटरी किंग के नाम से भी जाना जाता है, और इस कंपनी ने कुल तेरह सौ करोड़ से ज्यादा के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे। अब चुनावी बॉन्ड्स डेटा की दूसरी लिस्ट में यह खुलासा हुआ है कि इस कंपनी ने तमिलनाडु में राज कर रही DMK को सबसे ज्यादा यानी कि छह सौ छप्पन करोड़ पांच लाख रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड दान में दिए। DMK ने इसे इन कैश कराया और जमकर पैसा भी बटोरा। Santiago martin ने DMK को छह सौ छप्पन दशमलव पांच करोड़ का चंदा दिया। ये साउथ में अगर किसी पार्टी को सबसे ज्यादा चंदा की बात की जाए तो वो DMK का नाम सबसे पहले नंबर पर आएगा।
future gaming ने कुल तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड एस बी आई से खरीदे, जिसने करीब सैंतीस प्रतिशत DMK को दान दे दिया। इसके अलावा भी DMK को कई बड़ी कंपनियों ने बड़े स्तर पर डोनेशन किया। इसमें मेघा इंजीनियरिंग है जिसने एक सौ पांच करोड़ रुपए दान दिए, इंडिया सीमेंट्स जो चौदह करोड़ रुपए दान दिए, वहीं सन टीवी दस करोड़ रुपए भी दान दिए DMK को। ये तीन बड़ी बड़ी कंपनी है, उसके नाम है। future gaming ने कुल तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे। ये बार बार बताया जा रहा है क्योंकि ये कंपनी कभी कहा करती थी कि ये लॉस में जा रही है और उसके बावजूद भी तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपए के इतने बड़े रकम में इलेक्टोरल बॉन्ड खरीद कर सभी पार्टियों को चंदा दिया, जिसमें करीब सैंतीस परसेंट DMK को, मेघा इंजीनियरिंग ने भी DMK को दिया, इसके अलावा सन टीवी ने भी DMK को चंदा दिया। अब इसके बाद बात आती है कि चुनाव आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए गए डेटा के मुताबिक कौन सी जानकारी सामने आई, जिसमें यह जानकारी सामने आई है कि दो हज़ार अठारह से अब तक BJP को सबसे ज्यादा करीब छह हजार नौ सौ छियासी दशमलव पांच करोड़ रुपए के बॉन्ड्स मिले। वहीं दूसरे नंबर पर जो पार्टी है वो TMC रही है, जिसे तेरह सौ संतानवे करोड़ रुपए के चुनावी बॉन्ड्स मिले, जबकि बी आर एस को अब तेरह सौ बाईस करोड़ रुपए दान में मिले। वहीं ओडिशा के सत्ताधारी BJD नवीन पटनायक की पार्टी है, उन्हें नौ सौ चवालीस दशमलव पांच करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड्स दान के जरिए मिले। DMK देश की छठी सबसे बड़ी पार्टी रही जिसे इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए सबसे ज्यादा चंदा मिला। साउथ में ये पहले नंबर पर आएगा। अब सवाल ये कि आखिर Santiago Martin है कौन, जिसने पार्टियों को इतने ज्यादा बड़ी संख्या में बॉन्ड्स के जरिए दान दिए। Santiago Martin के future gaming and hotel services ने दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार चौबीस के बीच में कुल तेरह सौ अड़सठ करोड़ रुपए की खरीदारी की और इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीदे। Election Commission की वेबसाइट पर अपलोड किए गए जानकारी के मुताबिक ये बात सामने आई। Santiago Martin ने टी एन जे में लॉटरी टिकट बेचने का काम शुरू किया था और इसी से रियल एस्टेट का साम्राज्य खड़ा करने तक का सफर तय किया। अपने परिवार को सपोर्ट के लिए वह म्यांमार में मजदूरी करने लगे और उन्नीस सौ अस्सी के आखिरी सालों में वो वापस भारत लौट आए। मार्टिन ने non profit Martin charitable trust के मुताबिक कोयम्बटूर में उन्होंने अपना बिजनेस कैरियर शुरू किया। मार्टिन के टू डिजिटल लॉटरी सिस्टम को काफी पॉपुलैरिटी मिली। इसके बाद उन्होंने देश के दूसरे राज्यों में भी, जैसे कि इसके अलावा बात करें तो भूटान हो या फिर नेपाल हो, इसमें भी एक्सपेंड किया, अपने बिजनेस को बढ़ाया और इस कारोबार में मार्टिन की कंपनी मोनोपॉली थी। पिछले कुछ सालों में जांच एजेंसियों ने उनके दफ्तरों में छापेमारी भी की और उनके खिलाफ कई मामलों में प्रॉपर्टी को भी सीज किया गया। पिछले साल दो हज़ार तेईस में ई डी द्वारा सीज की गई प्रॉपर्टी के खिलाफ उनकी अपील को खारिज भी किया जा चुका था। सबसे खास बात तो यह है कि मार्टिन ने अपने ऊपर लगे सभी आरोपों का हमेशा से खंडन किया है, चाहे वो ई डी हो या फिर सी बी आई का आरोप ही क्यों ना हो। मार्च दो हज़ार तेईस में खत्म हुए वित्तीय वर्ष में वह भारत के सबसे ज्यादा टैक्स चुकाने वाला शख्स में भी शामिल रहा। अब सवाल अब आपको अंत में ये बताते हैं कि Electoral Bond case आखिर है क्या। Supreme Court ने पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को एक ऐतिहासिक फैसले में Electoral Bonds को असंवैधानिक करार दिया और State Bank of India यानी एस बी आई को इस स्कीम के तहत बेचे गए सभी Electoral Bonds की जानकारी चुनाव आयोग को देने का आदेश दिया। सबसे पहले बैंक से यह डेटा छह मार्च दो हज़ार चौबीस तक शेयर करने को कहा गया था, लेकिन बैंक तीस जून तक तारीख बढ़ाने के लिए Supreme Court चला गया। हालांकि देश के शीर्ष अदालत Supreme Court ने एस बी आई को खरी खोटी सुन, सुनाई और उसके बाद आदेश दिया कि बारह मार्च तक पूरा डेटा चुनाव आयोग को दें। कोर्ट ने चुनाव आयोग से भी पंद्रह मार्च दो हज़ार चौबीस तक अपनी वेबसाइट पर पूरा डेटा अपलोड करने की बात कही थी, जो कि अपने समय से पहले ही अपलोड कर दिया गया। इलेक्टोरल बॉन्ड के मुद्दे पर एस बी आई को Supreme Court की तरफ से दोबारा झटका लगा अठारह मार्च को, जब Supreme Court ने सुनवाई के दौरान सख्त लहजे में कहा कि एस बी आई चेयरमैन को इक्कीस मार्च पांच बजे तक सारी जानकारी साझा करनी होगी। इसके लिए बाकायदा एक हल्फनामा भी दाखिल करना होगा, जिसमें कोर्ट को यह कहना होगा कि उनके पास ये सारी जानकारी दी गई है, इसके अलावा कुछ भी छुपाया नहीं गया है। कोर्ट ने यह भी कहा कि चुनाव आयोग के पास एस बी आई से जैसे ही जानकारी आती है तो अपनी वेबसाइट पर इसे तुरंत अपलोड कर दें। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने हाल ही में राजनीतिक दलों द्वारा सीलबंद कवर के तहत जमा किए गए चुनावी बॉन्ड्स के विवरण को सार्वजनिक कर दिया और माना जा रहा है कि विवरण बारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से पहले की अवधि से संबंधित है। इस तारीख के बाद के चुनावी बॉन्ड्स विवरण पिछले सप्ताह आ, उनके चुनावी पैनल द्वारा सार्वजनिक किए गए थे। चुनाव आयोग ने अपने एक बयान में यह भी कहा था कि राजनीतिक दलों ने Supreme Court के बारह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस के अंतरिम आदेश के दिशा निर्देश के अनुसार सीलबंद कवर यानी कि चुनावी बॉन्ड्स का डेटा दाखिल कर चुकी है। फिलहाल चुनावी बॉन्ड्स को लेकर काफी चर्चा है और तमाम विपक्षी पार्टी भी इस पर सवाल उठा रही है। आप देखते रहिए News Tak.